नमस्कार, सत्य खबर देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। अमेरिकी राष्ट्रपति donald trump भारत दौरे पर आने वाले हैं। इस दौरान राष्ट्रपति donald trump के साथ उनकी पत्नी मेलानिया Trump और बेटी इवांका Trump भी आएंगी। वहीं मेलानिया Trump देश की राजधानी दिल्ली के सरकारी स्कूल में भी जाने वाली हैं। हालांकि मेलानिया के इस कार्यक्रम से अब अरविंद Kejriwal और मनीष सिसोदिया का नाम हटा दिया गया है। अमेरिका की प्रथम महिला मेलानिया Trump का दिल्ली के एक सरकारी स्कूल में कार्यक्रम होना है। दिल्ली सरकार के सूत्रों के मुताबिक इस कार्यक्रम के लिए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal और उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के नाम को हटा दिया गया है। दिल्ली सरकार के सूत्रों का दावा है कि स्कूल दिल्ली सरकार के अधीन आते हैं तो दोनों को कार्यक्रम में भाग लेना था। हालांकि अब उनका नाम हटा दिया गया है। वहीं आम आदमी पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य प्रीति शर्मा मेनन का कहना है कि भले ही पीएम narendra modi अरविंद Kejriwal और मनीष सिसोदिया को आमंत्रण ना दें, लेकिन उनका काम बोलता है। दरअसल 25 फरवरी को मेलानिया Trump दिल्ली के एक सरकारी स्कूल में जाएंगी। वो Kejriwal सरकार के स्कूल में हैप्पीनेस क्लास देखेंगी। हालांकि पहले चर्चा थी कि मेलानिया का स्वागत मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal और मनीष सिसोदिया करेंगे, लेकिन अब उनका नाम ही हटा दिया गया है, जिसके कारण अब Kejriwal और सिसोदिया इस कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे। वहीं दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय ने मेलानिया Trump के सरकारी स्कूल कार्यक्रम में Kejriwal और मनीष सिसोदिया के न जाने को लेकर कहा है कि फिलहाल सरकार के पास इसकी कोई आधिकारिक जानकारी नहीं है, न ही इसकी कोई सूचना है। इस मुद्दे पर बीजेपी प्रवक्ता संबित पात्रा ने कहा है कि कुछ मुद्दों पर निम्न स्तर की राजनीति नहीं होनी चाहिए। यदि हम एक दूसरे के पैर खींचना शुरू करते हैं तो भारत विवादों में आता है। भारत सरकार अमेरिका को नहीं बोलती है कि किसे आमंत्रित करते हैं और किसे नहीं। अमेरिका की प्रथम महिला मेलानिया Trump करीब एक घंटे का समय सरकारी स्कूल में बिताएंगी। खास बात यह है कि जब donald trump और प्रधानमंत्री narendra modi के बीच मुलाकात चल रही होगी, उस समय मेलानिया Trump Kejriwal सरकार के स्कूल के दौरे पर होंगी। दिल्ली की Kejriwal सरकार ने 2018 में हैप्पीनेस क्लास की शुरुआत की थी। ये क्लास नर्सरी से 8वीं तक के स्टूडेंट्स के लिए होती है। इसका मकसद बच्चों के मानसिक तनाव और अवसाद को दूर करना होता है। इस क्लास में कोई लिखित परीक्षा नहीं होती है, सिर्फ बच्चे के हैप्पीनेस इंडेक्स का मूल्यांकन किया जाता है। लेकिन जिस हैप्पीनेस क्लास को Kejriwal ने शुरू किया था, अब उन्हीं के सरकारी स्कूल में एक विदेशी मेहमान के सामने वो उस स्कूल में नहीं जा पाएंगे। यानी प्रधानमंत्री मोदी और Trump की मीटिंग चल रही होगी तो वहीं Trump की पत्नी सरकारी स्कूल में होंगी, लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री को इसका न्योता नहीं मिला है। अगर ये वीडियो आपने फेसबुक पर देखा है तो हमारे पेज को लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।
सत्य खबर, सत्य, सटीक, बेबाक।